वाहि गुरू जी का खालसा वाहि गुरू जी की फते निरंकारी हुकम अनुसार होण बाबानान सेंग जी डुड़ी दे पेंड पहुंचे जेड़ा फिरोजबूर तेसील मोगा विच है पता लगण दे कुछ प्रेमी हजूर बाबा नान सिंग जी दी सेवा विच दर्शना लई पहुंचे यथा शक्त सेवा कर शाम के दिवान दी समापती मगरो सेवक करा नू चले गए ते हजूर बाबा नान सिंग जी एक रुक हेटा आसन लाके निरंग कार नाल जुड़ गए कुछ दिन इसे तरह बीते एक रात नू जदो सेवक बाबा नान सिंग जी तो चुटियां प्राप्त करके वापस आ गए ते बाबा नान सिंग जी ने उस रुक हेटा आसन लालेया सर्दियां दे देन सी मौसम खराब हो गया ते अचन चे थी जोरदार हनेरी बारश दे नाल ही ठके दे गड़े वी पैंड लग पै ते इना जोर वखाया की बहुत सारे रुक मकान टै गए ते पशू पंची वी अंगिनत ही मर गए यह पासदा सी जी में परलो ही आ गई हो वे इदर हजूर बाबानान सिंग जी बिलकुल अडोल समादी से ते निरंग कारनाल जुड़े बैठे हन अते नियम अनुसार जद तक सिम्रन पूरा समाप्त ना हो जाए उठना नहीं यह जुड़े हन के जिम्र हो और कुछ हो ही नहीं रहा यह जुड़े बैठे बाबानान सिंग जी नो एक आवाज सुनाई दिती नेतर खोलो की तक क्या हजूर सचे पाच्छा कलगीदर जी शाक्षात सुरूप विच दर्शन दे रहे हन दर्शन कर दे सार ही बाबानान सिं रखे बैखुंट तिथाई तू सबना के प्रतपाला जीओ जिते आप गरीम निवाज खुद सुशोबित हो रहे हो उत्ते दुख तकलीफ दा की कम है दुज्जे आप जी दी याद विच दा नेरा सुख ही सुख है दुख तदे जा विसर जावे हजूर दसवे पाच्छा इह बचन प्यार परे सुण के मुस्करायते फुरमाया रिखी जी हनेरी बारश ठकका काफी है ते इस देनाल गड़ा वी पैरिया है जे तकलीफ हुन्दी होवे ता हटा देए अगो बाबानान सिंग जी ने उत्तर वजो बेंदिगी दी तनसो वेला जत मैं सतगरु मिलेया सो सहोचत आया गरीब निवाज प्रितम जी ओ सब कुछ दा आप जी दे हुकम अनुसार चलदा है दास नुता यूँ अनुपव हुन्दा है के एह गड़ा जो पैर रहा है देवते पुश्प वर्शा कर रहे हैं इह बारश जो हो रही है अम्रित वर्स रहा है जिम जिम वर साथ दर्शन होंदे हन उते तकलीव जा दुख के में छो सकता है यूँ करके कुछ होर बचन होंदे रहे फिर हजूर दसवे पाच्छा आशिरवा दे के अलोप हो गए इस रुख हेटा बाबानान सिंग जीने आसन लाया सी उस द्रक्त हेटा ना बारश सी ते ना ही गड़ होंदा है जिमें बाबानान सिंग जी दे हुकम दा बदा दूर पाणी रुक्या खड़ा है बारश बंद होंड मगरो जदो दिन होया ता नगर निवासी लोग इकटे हो के खैर खैरियत पुछन लगे फिर विचार की ती के जेडे महापुर्ख नगरों बाहर रुक हेटा देरा लाई बैटे हैं कि ओ इस डड़े खराब मौसम विच जियोंदे रहे होंगे जिस विच की बे गिनत पशुपंची सरीर त्याग गए हैं शायद ही बचे होंड चलो चल के पता करिये ते उन्ना दे अंतम संसकार ले सारे प्रेमी इक इक लकड़ी चलो जो मोड के ना ओना पवे विचार अनुसार प्रेमी लकड़ा चोको के तोर पै जदो नगर बाहर निकले ते रुखों हले दूर ही सी की तक क्या की बाबा नान सेंग जी टेहल रहे हैं ते कछेरे पर जो खदर दा परना लपेटिया होया है ए वी सुका है क्योंके उन्ना दिना विच कीथी ते रात दा समचार पुच्चया बाबा नान सेंग जी ने फूर्माया अपने सेव की आपे राखे आपे नाम जपावे जेह का ज किर्थ सेव की तहा तहां उठतावे सेव को निकट होई दिखावे यों सब समचार उन्झ सारे नगर निवासी दर्षन कर दे जेह कार कर देते तन बाबानान सेंग जी तन बाबानान सेंग जी कर दे नगर नो वापस आए बाकी नगर निवासिया नो एहे वारता जुनाई अते सारे इलाके वेच पता हो गया सो बाबानान सेंग जी दी उपमा होई वाहि गुरु जी का खाल सा वाहि गुरु जी की फते